जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence GYAN YouTube channel. Israel और जो हमास में युद्ध चल रहा है उसको करीब करीब 10 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और जिस जोश के साथ और जिस जुनून के साथ जो है हमास ने जो है इजराइल पे हमला किया था वो जो है जोश और जो उसका जुनून है ठंडा होता दिखाई दे रहा है। क्यों हम कह रहे हैं वो इस वजह से कह रहे हैं कि जो हमास है वो जो है इतनी आसान शर्तों पे और जो कहते हैं ना एक सीज फायर के लिए गिड़गिड़ा रहा है, मतलब वो कह रहा है कि जल्द से जल्द जो है सीज फायर हो जाए। उसका जो एक्शन है और उसके जो टॉप ऑफिशियल्स हैं उनकी जो जवान है उनके जो बयान आ रहे हैं उसके मुताबिक लग रहा है कि जो हमास है वो चाह रहा है कि जल्द से जल्द जो है इजराइल के साथ जो सीज फायर हो जाए। लेकिन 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 इजराइल के जो प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि जो इजराइल ने जो ऑपरेशन चला है गार्डियंस ऑफ द वॉल, वो लगातार जब तक चलेगा जब तक जो उस ऑपरेशन का ऑब्जेक्टिव है यानी जो वो हासिल करना चाहते हैं वो हासिल नहीं हो जाता है। तो इसके बाद जो है बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि ये जो सीज फायर है जल्द से जल्द हो जाएगा, लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है इजराइल और जो हमास है उसके ऊपर भी, क्योंकि यूएसए यानी अमेरिका हो या फिर यूरोपियन यूनियन हो या फिर यूनाइटेड नेशंस हो, उन्होंने भी कहा है कि जल्द से जल्द जो है सीज फायर हो जाना चाहिए। लेकिन इजराइल जो है काफ़ी हद तक जो है सीज फायर के पक्ष में नज़र नहीं आ रहा है। इसी वजह से जो हमास के टॉप ऑफिशियल्स हैं उनके बयान के द्वारा लग रहा है कि हमास जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब उसको नुकसान पहुंचा, इतना नुकसान पहुंचा है कि उसके जो बहुत सारे लड़ाके मारे गए हैं, बहुत सारे जो टॉप ऑफिशियल्स थे उसके वो भी मारे गए हैं। तो इसके बाद वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है किसी आसान शर्तों पर ही जो है सीज फायर हो जाए। इसके लिए वो चाह रहे हैं कि एक मतलब उनको जो है अपना मुंह बचाने के लिए कुछ ऐसा जरिया मिल जाए कि जिससे उनकी जो रेपुटेशन है यानी जो उनकी साख है हमास की वो बची रहे। और हमास का कहना है कि अगर जो इजराइल है, जो अल अक्सा मस्जिद है यानी मॉस्क है जो कि यरूशलेम में है, अगर उसकी जो प्योरिटी है यानी उसको पवित्रता बनाए रखता है तो जो हमास है वो जो है सीज फायर के लिए एग्री हो जाएगा। दूसरी जो शर्त है वो कह रहे हैं कि जो शेख जराह इलाका है अल अक्सा मॉस्क है उसके पास में ही, अगर उसको इजराइल जो है जबरदस्ती खाली नहीं कराता है तो वो जो है आसान शर्तों पर, यानी ये दो ही शर्तें उनकी मेन है, इस पर ही वो सीज फायर के लिए राजी हो जाएंगे। ये शर्तें तो पहले से ही इजराइल काफ़ी हद तक जो है कह रहा है कि हम अभी ऐसा जो है नहीं करने वाले हैं। और अल अक्सा जो मस्जिद है वहाँ पर भी उसने कोई ऐसा खास काम नहीं किया था, वो सिर्फ जो है वहाँ पे जो लॉ होता है उसको ही जो है लागू कर रहे थे। लेकिन जोश में आके, जुनून में आके हमास ने जो है रॉकेट फायरिंग करना चालू कर दिया। और लेकिन जो इजरायली एयरफोर्स है उसने भी जो है एयर स्ट्राइक की जो संख्या है वो घटा दी है। पहले जितनी तेज़ी से वो हमला कर रहे थे उनकी संख्या में अब कमी आई है। तो हो सकता है कि जल्दी जो है सीज फायर हो जाए, क्योंकि यूएसए भी अब काफ़ी दबाव डाल रहा है इजराइल के ऊपर। दस दिन की ही लड़ाई में इजरायली जो एयरफोर्स है उसने जो है हमास को जो है बहुत ही ज़्यादा बुरी स्थिति में पहुंचा दिया है। उसको जो है करीब करीब दस साल लग जाएंगे पुरानी इसी स्थिति में आने के लिए। मोस्टली जो उनके रॉकेट्स थे, मिसाइल्स थी, मोस्टली जो उन्होंने जो सुरंगें बनाई थी ज़मीन के अंदर उनको नष्ट कर दिया है। आपको क्या उम्मीद है कितनी जल्दी जो है सीज फायर हो सकता है, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस, हथियारों से रिलेटेड डिप्लोमेटिक जो न्यूज़ होती हैं, इंटरनेशनल जो डिप्लोमेटिक न्यूज़ होती है वो हम लाते रहते हैं। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।